यह दोस्तों और सिर्फ और सिर्फ इसे आप 20 से 25 मिनट लगाएंगे तो आपके बाल जो है वो नाचुरल तरीके से ब्लैक होना स्टार्ट हो जाएंगे अपने चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ और इस रेमेडी को प्रिपेर करने के लिए आपको सिर्फ किचन में जाना है किचन में सारी चिविजे अवेलेबल हैं और बहुत ही कम इंग्रिडेंट से ये रेमेडी बनाई गई है जो डा है आपके सफेद बालों को काला करने के लिए सबसे ज़्यादा हेल्प करने वाली है सिंपल और बहुती आसान रेमेडी आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूं फ्रेंट्स सो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू दी चैनल कैसे आप सबी लोग आप सबी लोग बहुत अच्छे होंगे अपना अच्छे तरह से ख्याल रख रहे हैं और वैसे दोस्तों सफेद बालों के अगर मैं बात करू तो सफेद बालों को कलर अगर आप करना चाते हैं तो आलू आप ज़रूर लीजिए। हर किसी के घर में लाबल होता है पचाटो प्रशा हम वादु। जिसके हम लिए प्रतर कर दोजीय में। गी जाल चांब करते हैं आप उसी तरे से यह हमारे सफेद बालों को काला करने के लिए बहुत ज़ादा हेल्प करता है। आपको एक आलू लेना है और जैसे मैं आप लोगों को बता रही हूँ बिल्कुल इसी तरह से इस रेमेडी को आप प्रिपेर कर लीजिए उसके लिए आपको करना है आलू को यहाँ पर अच्छी तरह से ग्रेट कर लीजिए आलू जैसे ही ग्रेट हो जाता है फिर हमें इसका जो पल्प मिलता है और हमें इसका मिल जाएगा जो यहाँ पर रस वही आपको यूज करना है और मैंने यहाँ पर कच्छा आलू लिया है बिल्कुल इसी तरह से आपको भी कच्चा आलू ही लेना है और इसी को अच्छी तरह से आपको ग्रेट कर लेना है अब एक आलू में जितना आपको रस मिल जाए उतना रस आप ले लीजिए यह देखिए कुछ इस तरह से और इसके छिलकों को आपको बिल्कुल नहीं निकालना है दोस्तों इसके छिलके भी काफी ज़ादा हेल्फुल होते हैं एंटि ऑक्सिद्ट से भरपूर होता है लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को बताई थी आलू के बारे में वैसे अ तो आप उसे चेक आउट कर सकते हैं तो अच्छी तरह से इसे आपको ग्रेट कर लेना है आप इसे दो तरीके से इसका जो रज से वो निकाल सकते हैं कि देखिए एक आलू कुरा हमने ग्रेट कर लिया है एक आपको अच्छा कंटेनर बाउल लेना है आप यहां पर छन्नी ले लीजिए और जो हमने यहां पर ग्रेट किया हुआ है यह पटाटो उसे हम अच्छी तरह से ले लेंगे आप इसे मलमल के कपड़े से भी निकाल सक करते हैं या फिर हाथों की मदद से भी आप इस तरह से प्रेट करते हुए इस रख को आप निकाल सकती है यह देखिए कुछ इस तरह से आपको यह पटाटो का जोरा से वह मिलेगा तो मैं अच्छी तरह से इसे पहले ले लेती हुँ तो इसे आपर आपको स्पून की है तो यह हमें जो रस है यह मिल चुका है एक पूरा पटाटो से यह देखिए और जो इसका स्टार्च होता है दोस्तों वो नीचे बैठ जाता है अगर आप इसे रूम टेंपरेचर पे इसी तरह से छोड़ देंगी तो यह कुछी टाइम पे बहुत यह अच्छी से पूरा ब्ल एक पटाटों को चुगा लें आपको एक लोहे का पैन लेना है और यहां मुझे लगता है तकरीबन आपको 3 जन बड़े चमच कहुरा है पूरा घुल उससे और देंगी और इसके बाद घच्छे सा कि वेयुचल बॉयल लगतेंगे बॉइल करने से पहले कुछ ऐसे इंग्रेंस हम इसमें जरूर आड़ करना चाहेंगे जिसका बहुत ही अच्छा सा रिजर्ट मिलता है हमें बालों को सफेद से काला करने के लिए उसके लिए आपको एक बड़े चमच यहां पर चाई की पती डाल देना है आपके बालों को बहुत ज़दा नाच्रल सॉफेड मिलेगा बाल आपके सॉफ्ट होते हैं नाच्रली ब्लाक होते हैं और कलर भी बहुत ज़दा प्यारा आ जाता है तो यहां पर हम इसे अच्छे से बॉइल कर लेते हैं थोड़ा सा आप इसमें चाहें तो वाटर आड़ कर स इसे हमने सिर्फ एक बॉइल पे इसे बन कर दिया है गैस के फ्लेम को अब इसे हम चान लेंगे उसी बॉइल में इस तरह से इस पेस्ट को में ले रही हूं और इसे अच्छी तरह से में स्टेन आउट कर लूँगी आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा कलर आलू का कलर त जो है वो डाय प्रिपेर हो जाता है फ्रेंड्स आपको इसमें कोई भी केमिकल वगेरे मिलाने की कभी जरूरत नहीं पड़ेगी और यह नाच्रली इस तरह से आप अपने बालों पर इसका अप्लिकेशन करेंगे तो बहुत ही अच्छी तरह से इसकी ठीकनेस की वज़े से इसका जो कंसिस्टनसी है बिल्कुल इसी कर ऐसे इसे प्रिपेर करके अपने सफेद बालों पर लगाना स्टार्ट कर दीजिए जिससे कि आपके बाल काले घने होंगे और लंबे भी होंगे शादी पार्टी या फंक्शन में कहीं जाना चाहते हैं तो जस्ट आपको इस आल लोगों के लिए बहुत ज़्याइब रही होगी प्लीज डू सब्सक्राइब लाइक जरूर करिएगा शेयर करिएगा इस यूसफूल वीडियो को जादा से जादा ताकि बाकी के लोग इसका बेनिफिट ले सखें और यह देखिए बहुत ही अमेजिंग सी हमारी जो नाच इसके साथ ताकि उन्हें भी इसका बेनिफिट मिल सके मिलती मैं आपको नेक्स वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखें बाई बाई हैव नाइस टे हैव ग्रेट टे